प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने online institute study with Pradeep पे। जीएस की श्रृंखला चल रही है और Gs shrinkhla में आप सबका स्वागत है। हम लोग पढ़ने जा रहे हैं आधुनिक भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास हम लोग तीन मेथड से पढ़ेंगे। पहला मेथड होगा जिसमें हम लोग परीक्षा वाणी की बुक पढ़ रहे हैं। परीक्षा वाणी की पूरी बुक को हम लोग पढ़ेंगे पहले चैप्टर से लेकर के लास्ट चैप्टर तक, जैसा कि हमने इसके पहले सिलेबस और स्ट्रेटजी के बारे में आपको बता रखा है, लेकिन एक बार फिर से रिपीट कर दें। और दूसरी चीज़, दूसरा क्लास जो हमारा होगा, दूसरा क्लास हम लोग करने वाले हैं वीडियो क्लास के माध्यम से हम इसको पढ़ने वाले हैं। अब आप सोचेंगे कि आखिर में बुक पढ़ने की क्या ज़रूरत, बुक पढ़ने की ज़रूरत ये है कि आप बुक तो खरीद लेते हैं, लेकिन स्थिति ये बनती है कि आप दो चैप्टर तीन चैप्टर पढ़ते हैं, फिर उसके बाद बोर होने लगते हैं, फिर बंद कर देते हैं, फिर आपका टाइम टेबल शेड्यूल गड़बड़ हो जाता है। तो हम लोग यहाँ पे इसको वीडियो क्लास, पहले ऑडियो क्लास पूरी बुक पढ़ेंगे, जिससे सभी फैक्ट को हम आसानी से देख सकें, जान सकें, समझ सकें। फिर उसके बाद हम लोग वीडियो क्लास करेंगे और उन टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करेंगे जो इस टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न आते हैं। और लास्ट का सेगमेंट होता है हमारा प्रैक्टिस पेपर। प्रैक्टिस पेपर हम लोग बाद में करेंगे। इस वीडियो का पूरा लक्ष्य Gs shrinkhla जो हमारे यहाँ चल रही है, Gs shrinkhla का लक्ष्य ये रखा गया है। एक सेकंड, Gs shrinkhla का जो लक्ष्य रखा गया है, Gs shrinkhla का लक्ष्य है 2021 का पीसीएस और पीसीएस और साथ में 2021 में आने वाली RO ARO की वैकेंसी। तो इन दोनों परीक्षाओं के लक्ष्य में रख करके हम इसकी तैयारी शुरू कर रहे हैं। साथ में हम इसमें आपका ये काम देगा, आपका यूपीएसआई का भी पेपर होने वाला, तो उसमें भी आपको बहुत पूर्ण योगदान इसका रहेगा। तो आप इसको देखते रहिए, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यूरोपीय कंपनियों का आगमन। होता क्या है कि यूरोपीय कंपनी धीरे धीरे भारत की तरफ प्रवेश करना शुरू करती हैं, भारत में आकर के वो बिजनेस करना शुरू करती हैं। कारण ये होता है कि जब भारत यहाँ पे अभी लड़ रहा है, छोटे-छोटे राज्यों में, छोटे-छोटे भागों में बटा हुआ है, एक तो समृद्ध है, धनी है, बहुत धनी देश है भारत, तो होता क्या है कि यूरोप में उसी समय क्रांति चल रही होती है, पश्चिमी में जो प्रदेश हैं जो, तो वहाँ पे क्रांति चल रही होती है, उन लोगों का पुनर्विकास हो रहा होता है। तो वो लोग क्या काम करते हैं, अपनी क्रांति का लाभ उठा करके धीरे धीरे क्या करते हैं, दूसरे देश की तरफ प्रसार करना शुरू करते हैं। जब वो दूसरे देश की तरफ प्रसार करते हैं तो उनकी नज़र पूर्व के देशों यानी कि चीन, भारत इत्यादि पे पड़ती है। तो उसी भी सिलसिले में यहाँ पे इस चैप्टर में बताया गया कैसे यूरोपीय कंपनियाँ आती हैं, कैसे यहाँ पे अस्थायी बनती हैं, कैसे वो व्यापार करने आती, फिर राजनीति में हस्तक्षेप करती हैं, कैसे वो अपने ईसाई धर्म का प्रचार करने आती हैं। तो इन सभी मुद्दों पे हम लोग इस चैप्टर में चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला यहाँ पे भारत में मुख्यतः दो भागों में विदेशी, एक सेकंड, भारत में मुख्यतः दो भागों से विदेशी प्रवेश कर सकते थे। प्रथम उत्तर पश्चिमी सीमा को पार कर प्रसिद्ध योंग परंपरागत स्थल मार्ग से और द्वितीय समुद्र मार्ग से। कह रहा है कि भारत में आने के लिए दो मार्ग थे, एक मार्ग तो, तो आपकी परंपरा जो गत जो स्थल मार्ग था उससे आ जाएं, या तो ये समुद्र के मार्ग से भारत में प्रवेश कर सकते थे।
यूरोप के साथ व्यापारिक संबंध प्राचीन काल से यूनानियों के समय से था। तो यूरोप के साथ हमारा जो संबंध है व्यापार करने का, वो यूनानियों के समय से था, आज से नहीं था। स्थल और जल दोनों ही व्यापारिक मार्ग के रूप में प्रयोग किए जाते रहे हैं। कह रहा है इसके पहले भी स्थल और जल दोनों व्यापार के रूप में प्रयोग किए जाते रहे हैं। स्थल मार्ग बाल्कन प्रदेश से टर्की, फारस, ईरान, इराक होता हुआ अफगानिस्तान पहुंचता था। जो स्थल मार्ग था बाल्कन प्रदेश से टर्की जाता था, फिर फारस, ईरान, इराक होता हुआ अफगानिस्तान पहुंचता था। फिर खैबर, कुर्रम और बोलम, ये तीन दर्रे और गोमल, ये चार दर्रों के माध्यम से कहाँ भारत में खुलता था। अब क्या हुआ कि खैरम, कुर्रम और बोलन इत्यादि दर्रों के माध्यम से भारत में खुल जाता था। दूसरी ओर जल मार्ग जो था वो भूमध्य सागर तथा लाल काला सागर द्वारा, भूमध्य सागर तथा काला सागर द्वारा लाल सागर फारस की खाड़ी से अरब सागर होता हुआ भारत में पहुंचता था। तो एक मार्ग तो था जो कि स्थल मार्ग से आता था, दूसरा मार्ग था जो कि जल मार्ग से आता था। कहाँ से? भूमध्य सागर से काला सागर और काला सागर से लाल सागर, लाल सागर से फारस की खाड़ी और फिर अरब सागर होता हुआ भारत में प्रवेश कर जाता था। ये व्यापारिक मार्ग चौदहवीं शताब्दी तक निर्बाध चलते रहे। चौदहवीं शताब्दी तक इसमें कोई रोक टोक नहीं, आराम से चलते रहे, क्योंकि ज्यों ज्यों किंतु ज्यों ज्यों पंद्रहवीं शताब्दी में अरबों का प्रसार और प्रभाव बढ़ता गया, त्यों त्यों ये मार्ग असुरक्षित होने लगे। अरब अब जब इस पे अरब का वो हो गया तो अरब क्या काम करते थे, लूटबाजारी करना शुरू किए। अब जो भी जहाज है, बेड़ा है, उसे क्या करते थे, लूट लेते थे। तो कहीं ना कहीं ये मार्ग अच्छी तरह से असुरक्षित होने लगा। चौदह सौ तिरपन में उस्मानिया सल्तनत तुर्क ने कुस्तुतनिया कुस्तुनतुनिया नामक चौदह सौ तिरपन में उस्मानिया सल्तनत तुर्क ने कुस्तुनतुनिया जीत लिया और धीरे धीरे संपूर्ण दक्षिण पश्चिम एशिया और दक्षिण पूर्व यूरोप पर अधिकार कर लिया। इससे यूरोप के एशिया व पूर्वी देशों से व्यापार करने के स्थल मार्ग पर उनका आधिपत्य हो गया और ये मार्ग यूरोपीय जातियों के लिए बिल्कुल बंद हो गए। इस कारण यूरोपीय देशों को भारत और पूर्वी एशिया के देशों के साथ व्यापार करने के लिए जल मार्ग की खोज करने की आवश्यकता पड़ी। यूरोप गर्म मसालों के लिए दक्षिण पूर्व यूरोप गर्म मसालों के लिए दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों पर निर्भर था। कह रहा है गर्म मसालों के लिए दक्षिण पूर्वी देशों के एशिया के पूर्वी देशों पर निर्भर था यूरोप। इस कारण नवीन मार्ग जलमार्ग की खोज उनके लिए आवश्यक थी। भारत एक ऐसा देश था जो धनवान था और यहाँ से गर्म मसाले भी प्राप्त कर सकते थे। इस कारण भारत से व्यापार करने की उनकी इच्छा प्रबल थी। पंद्रहवीं शताब्दी के अंतिम चतुर्थांश में हुई कुछ भौगोलिक खोजों का संसार के विभिन्न देशों के व्यापारिक संबंधों पर गहरा प्रभाव पड़ा।
इन खोजों से संसार में अनेक देशों में आपसी संपर्क स्थापित हुए। इसी प्रयास में, अब यहाँ से देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ें शुरू होती है। इसी प्रयास में कोलंबस स्पेन से भारत के लिए समुद्री मार्ग खोज समुद्री मार्ग खोजने चला, किंतु चौदह सौ बानवे में अमेरिका पहुंच गया। इस प्रकार अमेरिका की खोज हो गई। कोलंबस चला था, था भारत की खोज करने, लेकिन उसने किसकी खोज कर दी? कोलंबस ने अमेरिका की खोज कर दी। और कब किया? चौदह सौ बानवे ईस्वी में। बर्थोलोम्स डियाज ने आशा अंतरीप यानी अफ्रीका का अंतिम किनारा है, जिसे उसे तूफानी अंतरीप कहा, जिसे उसने क्या कहा था? तूफानी अंतरीप कहा, पहुंच गया। उसे 10 वर्ष के बाद उन्नीस सौ सत्तर, चौदह सौ सत्तानवे, सॉरी, दस वर्ष के बाद चौदह सौ सत्तानवे दूसरा पुर्तगाली कैप्टन वास्को डी गामा पुर्तगाल से चलकर इसी आशा अंतरीप, जिसे कि उसने तूफानी अंतरीप कहा था, के उत्तमांसा अंतरीप भी कहा। इसने क्या कहा? उत्तमांसा अंतरीप कहा, को पार करता हुआ कहाँ पहुंच जाता है? पार करता हुआ आगे पूर्व की ओर बढ़ा और अब्दुल मजीद नामक गुजराती पथ प्रदर्शक की सहायता से 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे, डेट याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डेट याद रखना है आपको, 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को भारत के पश्चिमी तट स्थित बंदरगाह कालीकट पर पहुंच जाता है। कौन? जल्दी बताइए कौन पहुंच जाता है? तो ये पहुंच जाता है भारत की खोज करने वाला। कौन पहुंचता है जल्दी से बता दीजिए कौन पहुंचता है? तो आप कहेंगे कि यहाँ पहुंचने वाला वास्को डी गामा होता है। कौन पहुंचता है? वास्को डी गामा होता है। किसके माध्यम से पहुंचता है? तो एक गुजराती के पथ प्रदर्शक हैं, यानी पथ दिखाने वाले हैं, उन्हीं की सहायता से पहुंच जाता है। ठीक, इस प्रकार भारत के लिए एक नया यूरोपीय समुद्री मार्ग खोजा गया, जिसे Cape of Cape of Good Hope मार्ग, केप ऑफ गुड होप मार्ग नाम दिया गया। भारत में यूरोपवासियों के आने के क्रम में सर्वप्रथम पुर्तगीज पुर्तगाली आए, इसके बाद डच, अंग्रेज, डेनिश, फ्रांसीसी आए। ध्यातव्य है कि यद्यपि अंग्रेज डच के बाद भारत आए, तथा अंग्रेजों ने ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना डच ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले हो चुकी थी, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना डच ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले हो चुकी थी। तो आज की श्रृंखला यहीं पे, कल हम लोग पुर्तगाली के बारे में पढ़ेंगे पूरा। तो आज की श्रृंखला को हम लोग यहीं पे विराम देते हैं। नेक्स्ट श्रृंखला में हम लोग मिलेंगे, लेकिन उसके पहले हम लोग परीक्षा दृष्टि के महत्वपूर्ण प्रश्नों को करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दिया गया पंद्रहवीं शताब्दी में एशिया और भूमध्य सागरी व यूरोपीय व्यापार का एकाधिकार किस देश के व्यापार के हाथों में था? क्रमशः अरब और इतालवी व्यापारियों के हाथों में था। पुर्तगालियों के किस शासन में पुर्तगालियों के किस शासक ने मसाले के व्यापार पर नियंत्रण स्थापित करने की इच्छा से भारत के लिए सीधे समुद्री मार्ग की खोज की आज्ञा प्रदान की? डॉन हेनरी ने इसे हेनरी द नेविगेटर की संज्ञा भी दी गई है। संभवतः मध्य युग की किसी भी अन्य घटना का सभ्य संसार पर इतना प्रभाव नहीं पड़ा, किंतु ये भारत जाने के समुद्री मार्ग खुल जाने से उक्त कथन किस इतिहासकार का है? डाडवेल का है। मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत से व्यापार संबंध किस यूरोपियन कंपनी व देश ने बनाए थे? पुर्तगाली ने बनाए थे। और पंद्रहवीं शताब्दी में हिंद महासागर के इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण घटना किस बंदरगाह का अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में उभरना था? तो मलक्का बंदरगाह का। और लास्ट है आपका, किस भारतीय व्यापारी ने वास्को ड गामा का सहयोग किया था? तो अब्दुल मजीद नामक गुजराती पथ प्रदर्शक थे। तो आज की पहली श्रृंखला हम लोग यहीं पे विराम देते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया। इसी तरह से हम लोग एक एक चैप्टर को एक एक क्रम से पढ़ते एक एक टॉपिक को चले जाएंगे। धीरे धीरे हमारा क्या होगा, पूरा आधुनिक भारत इतिहास कंप्लीट हो जाएगा और आने वाले परीक्षा में 20 से 22 प्रश्न हम बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो फिर हम लोग मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।